हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे एक RCC flat roof की ड्राइंग को, और उसमें हम इसके साथ में ये भी देखेंगे कि हीट वगैरह से बचने के लिए इसमें क्या चीज़ लगाते हैं इसमें roof में, जिससे हमारा हीट वगैरह ना आ पाए अंदर। तो इसे RCC flat roof को ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक स्लैब ड्रॉ करेंगे 12 सेंटीमीटर थिक। तो उसको हमें सपोर्ट भी दिखानी पड़ेगी कि किस, इसके लिए क्या सपोर्ट दी गई है आरसीसी स्लैब को। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले एक 30 सेंटीमीटर वॉल लेंगे अपनी, अंडर कंस्ट्रक्शन उसमें शो करेंगे और अंडर कंस्ट्रक्शन का साइन शो करके उसमें फिर <clears throat> 15 centimetre उसकी जो बियरिंग है, स्लैब की बियरिंग उसमें शो करेंगे। यानी कि जो स्लैब होती है, स्लैब को जो उसकी सपोर्ट होती है उसके आधे तक उसमें बियर करते हैं, यानी बियरिंग देते हैं उसमें। तो चलिए सबसे पहले वॉल ड्रॉ करते हैं, उसके बाद हम इसमें स्लैब ड्रॉ करेंगे। तो 30 सेंटीमीटर की वॉल लेंगे हम और इसमें अंडर कंस्ट्रक्शन का साइन शो करेंगे। उसके बाद यहाँ से कोई भी हाइट लेंगे, कोई ज़रूरी नहीं है कोई फिक्स साइज। अब जैसे कि ये हमारी 30 सेंटीमीटर की वॉल है, इसमें 15 सेंटीमीटर यानी कि स्केल हमारा वन रेशियो टेन का है, तो 1.5 आ जाएगा ये। तो 1.5 अंदर लेंगे हम यहाँ से, और यहाँ से एक ये स्लैब ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद ये स्लैब ड्रॉ कर लिया, ये है 12 सेंटीमीटर थे यानी 1.2, तो यहाँ से 1.2 सेंटीमीटर ये लेंगे यहाँ से। ये 1.2 सेंटीमीटर हमारा यानी कि 12 सेंटीमीटर ये स्लैब हमारी ड्रॉ हो गई। इसके बाद इसमें क्या करते हैं हम, 2 layer of hot bitumen provide करते हैं। 2 लेयर ऑफ यानी कि मान लो एक लेयर प्रोवाइड कर दी हॉट बिटुमन की, उसके बाद सेकंड लेयर फिर से प्रोवाइड करते हैं हॉट बिटुमन की। ये इसमें हीट वगैरह को ट्रांसफ़र करने से रोकता है स्लैब में, तो इसलिए हॉट बिटुमन प्रोवाइड करते हैं। और उसके बाद इसमें एक्स्ट्रा एक 5 सेंटीमीटर थिक इंसुलेशन लेयर और प्रोवाइड करते हैं, तो वो भी हमारा हीट ट्रांसफ़र को रोकता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हॉट बिटुमन के लिए तो एक पतली सी लाइन ड्रॉ कर देंगे, वो ज़्यादा उसमें शो नहीं करेंगे हॉट बिटुमन। लेकिन 5 सेंटीमीटर थिक ये थोड़ी ज़्यादा बड़ी डिस्टेंस है, तो ऐसे 5 सेंटीमीटर डिस्टेंस को हम शो करेंगे। तो 5 सेंटीमीटर स्केल में चेंज करके आएगी हमारी कितनी, 0.5 सेंटीमीटर। तो यहाँ से हम 0.5 सेंटीमीटर ऊपर बढ़ेंगे आगे, और इसके बाद ये हमारा हो गया थिकनेस, ये थिकनेस हो गई इसकी 5 सेंटीमीटर।
तो ये हमारी हो गई 5 सेंटीमीटर थिक इंसुलेशन लेयर। और यहीं पे हम इसमें 2 layer of hot bitumen show करेंगे, ये वाली यहाँ पे शो करेंगे। इसके बाद अब बात आती है कि जैसे कि ये 30 सेंटीमीटर वॉल हो गई, ठीक है। अब ये हमारी roof ड्रॉ हो रही है, यानी कि सबसे लास्ट फ्लोर ड्रॉ हो रहा है हमारा। तो इसमें हम यहाँ पे जैसे कि गिरने वगैरह के डर से तो हम क्या करते हैं, रेलिंग लगाते हैं, जैसे हम पैरापेट भी बोलते हैं। तो 20 सेंटीमीटर की वॉल रखी जाएगी पैरापेट के लिए। तो 20 सेंटीमीटर यानी कि 30 सेंटीमीटर ये था, यहाँ से हम 1 सेंटीमीटर इधर आएंगे ये, तो ये यहाँ से ये हमारी पैरापेट ये ड्रॉ कर दी जाएगी। इसकी आप डिस्टेंस पैरापेट की कुछ भी ले सकते हैं अंदाजे से। तो यहाँ पे हम इसमें पैरापेट ये शो करेंगे, ये यहाँ से। इसमें अभी एक कोपिंग भी शो करी जाएगी। कोपिंग इसमें इसलिए प्रोवाइड करते हैं, कोपिंग यानी कि ऐसे एक कैप की तरह होती है, तो कोपिंग इसमें इसलिए प्रोवाइड करते हैं, ऐसे बारिश वगैरह का पानी आता है तो उससे हमारी ये थोड़ा सा वॉल की सेफ्टी रहती है उस कोपिंग की वजह से। तो यहाँ पे कोपिंग प्रोवाइड करते हैं। कोपिंग के लिए क्या, यहाँ से जैसे कि बना के दिखाता हूँ मैं कोपिंग को। तो कोपिंग शो करने के लिए इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ से इसे थोड़ा सा यहाँ आगे बढ़ाएंगे लाइन को, इसे टू एम एम तक यहाँ से बढ़ाएंगे आगे टू एम एम तक। उसके बाद इसमें टू एम एम इसे ऊपर की साइड में ले जाएंगे, फिर टू एम एम राइट साइड में, फिर टू एम एम डाउन साइड, फिर टू एम एम राइट साइड। इसके बाद ये 1 सेंटीमीटर ऊपर की साइड में, ठीक है। ऐसी सेम इधर साइड में ड्रॉ करेंगे। अब इसमें क्या करेंगे, ये हमारी ड्रॉ हो गई, कोपिंग ऐसी होती है हमारी। तो अब क्या करेंगे, यहाँ से इसका मिड पॉइंट लेकर के यहाँ पर एक मिड पॉइंट लगा देंगे कोई भी किसी डिस्टेंस पे, ठीक। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको पॉइंट को इससे मिला देंगे। तो ये हमने कोपिंग इसकी ड्रॉ कर दी और ये हमारी सीमेंट कंक्रीट की होती है, तो उसमें हम पॉइंट पॉइंट करके दिखा देंगे। और ये हमारी वॉल है, तो इसमें हम ये 45 के एंगल पे इस पर लाइन शो करके इसे दिखा देंगे। इसके बाद हम बात करते हैं इसमें इसकी स्लैब की। इसमें स्लैब में क्या करेंगे हम, अब बार्स प्रोवाइड करेंगे, यानी कि एक तो नीचे वन एम एम के कवर पे फिफ्टीन एम एम का कवर दिया जाता है स्लैब में बार्स में, तो इसमें वन एम एम के डिस्टेंस पर एक बार्स प्रोवाइड करेंगे।
और इसमें हम हुक प्रोवाइड कर देंगे। हुक प्रोवाइड करते हैं जहाँ मान लीजिए यहाँ पे समझ लीजिए कि वहाँ पे माइल्ड स्टील प्रोवाइड करी गई है, और अगर जहाँ पर बैंड कर दिया जाए, मान लो ऐसे केवल ऐसे जाके ऐसे केवल सीधा बैंड कर दिया जाए, यानी कि F E four one five steel है वहाँ पर। और अगर H Y S D bars four one five को बोलते हैं H Y S D bar, high yield strength deform bars. और इसके बाद अब इसमें क्या करते हैं, 45 के एंगल पे, यानी कि यहाँ से सपोर्ट से एल बाई सेवन डिस्टेंस पर, एल डिस्टेंस होती है हमारी स्लैब की लेंथ होती है हमारी, ठीक है। तो एल बाई सेवन डिस्टेंस पर सपोर्ट से क्या करी जाती है, 45 के एंगल पर एक बार्स बेंड करी जाती है, क्योंकि एल बाई सेवन डिस्टेंस पर ही हमारा शेयर, शेयर फोर्स ऑकर होता है, तो इसलिए यहाँ पे हम 45 के एंगल पर एक बार्स बेंड करते हैं, जो कि शेयर फोर्स, शेयर फोर्स को रजिस्ट करने का काम करती है हमारी बार्स। तो 45 के एंगल पर हम यहाँ से बार्स को बेंड करेंगे एक, और उसे ऊपर ले जा करके हुक प्रोवाइड कर देंगे उसमें भी। तो चलिए इसे ड्रॉ करते हैं। पहले 45 का एंगल ये लेते हैं इससे स्केल से, और यहाँ से इसमें क्योंकि ड्राइंग है तो इसमें हमें एक तो इसकी स्लैब की डिस्टेंस भी नहीं पता कितनी लेंथ है इसकी, तो हम यहाँ पे एक अंदाजे से केवल एक 45 के एंगल पर ये बार्स को प्रोवाइड कर देंगे। यहाँ पे कहीं कहीं पर इसको हुक को बैंड भी नहीं, यहाँ पे हम हुक प्रोवाइड कर रहे हैं, कहीं कहीं पे हुक नहीं प्रोवाइड करते हैं, सीधी स्ट्रेट बार्स प्रोवाइड करते हैं। तो वहाँ पे हमारी जो बार्स होती है वो होती है एफ ई फाइव हंड्रेड की। इसमें 500 का मतलब होता है किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। यहाँ 500 हमारी ऐसे ही F E five hundred, F E four one five, ये हमारी स्ट्रेंथ होती है बार्स की। तो यहाँ पे हमारी माइल्ड स्टील प्रोवाइड करी गई है, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, ठीक ये हमारा हो गया बार्स का। इसके बाद हम ये हमारी हो गई 5 सेंटीमीटर थिक इंसुलेशन लेयर। इसके बाद ठीक वैसे ही same 7.5 centimetre thick L C lime concrete और 2.5 centimetre thick C C cement concrete provide करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम करेंगे इसमें roof finishing with neat cement. तो चलिए सबसे पहले 7.5 सेंटीमीटर, 2.5 सेंटीमीटर ये ड्रॉ करते हैं, उसके बाद आगे देखते हैं। तो हमने इसमें लाइम कंक्रीट और ये सीमेंट कंक्रीट हमने प्रोवाइड कर दी और ये हमने roof फिनिशिंग भी कर दी। अब इसके बाद क्या रहता है, उसमें छत पे से एक रेन के लिए पाइप निकाला जाता है, रेन वाटर के लिए पाइप निकाला जाता है उसको फ्लो करने के लिए, यानी कि बहाने के लिए। तो क्या करेंगे हम, पाइप बिल्कुल इसकी सीध में लिया जाएगा, है ना। तो यहाँ से ये प्रोजेक्शन ले जाएंगे इसमें, ये प्रोजेक्शन ऐसे करके इसकी 1 सेंटीमीटर थिकनेस रहेगी, ठीक है। तो यहाँ से 1 सेंटीमीटर ऊपर करके ये, ये हम इधर से पाइप निकालेंगे, ठीक है।
तो ये यहाँ पे हम इसका पाइप ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये हमने पाइप ड्रॉ कर लिया यहाँ पे टेन सेंटीमीटर का, टेन सेंटीमीटर फाइव ये है, यानी वन सेंटीमीटर स्केल में हो गया हमारा। तो हमारा टोटल ये पूरी पैरापेट, यानी कि ये पैरापेट है हमारी और ये कोपिंग। तो ये हमारी RCC flat roof पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब इसकी हम नेमिंग कर लेते हैं, इसमें दिखा देते हैं कि क्या क्या चीज़ है इसमें। तो हमने इसमें नेमिंग शो कर दी है। सबसे पहले हमने इसमें शो किया है मेन बार्स ट्वेल्व एम एम फाइव, यानी कि मेन बार्स है ये, ये वाली मेन बार्स है। इसका डायमीटर दे रखा है ट्वेल्व एम एम फाइव और ये दे रखा है fifteen M M centre to centre. Fifteen M M centre to centre इसका मतलब है कि ये जो बार्स है इनका जो गैप है बीच में, ये जो मेन बार्स प्रोवाइड करी गई हैं, यानी फिफ्टीन एम एम का स्पेस दे दे करके प्रोवाइड करी गई है। उसके बाद बात आती है इसमें eight M M five distribution bars. तो डिस्ट्रीब्यूशन बार्स इनके ऊपर प्रोवाइड करी है, यानी कि एक जाल सब बनाते हैं हम, जैसे कि एक ऐसे बार्स प्रोवाइड कर दी और फिर ये एक ऐसे ऐसे में प्रोवाइड करते हैं, एक तो ऐसे ऐसे में और एक ऐसे ऐसे में। तो उनकी हमें नोक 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 ये दिखाई दी गई है इसकी, है ना, पॉइंट पॉइंट के रूप में ही हमारी वो डिस्ट्रीब्यूशन बार्स प्रोवाइड दिखाई गई है इसमें, देखिए। तो डिस्ट्रीब्यूशन बार्स का काम जो होता है केवल इतना सा काम होता है, ये जो लोड को मेन बार्स के ऊपर ट्रांसफर करती है। ये हमारी गैलरी वगैरह में वन वे स्लैब प्रोवाइड करते हैं, तो वन वे स्लैब में ही डिस्ट्रीब्यूशन बार्स प्रोवाइड करते हैं, और बाकी जो टू वे स्लैब होती है हमारी उसमें दोनों तरफ मेन बार्स ही प्रोवाइड करते हैं। तो डिस्ट्रीब्यूशन बार्स का डायमीटर ये थोड़ा कम होता है इससे मेन बार्स से। तो यहाँ पे हमारा एट एम एम फाइव हमने लिया है इसका diameter eight M M five distribution bars, ठीक। उसके बाद अब बात आती है इसमें बेंटअप बार्स। तो बेंटअप बार्स वो होती है जो कि बेंट करी गई है, यानी 45 के एंगल पर ही हमने बार्स को बेंट किया है। तो हमारी बेंटअप बार्स हो गई ट्वेल्व एम एम फाइव। ये मेन बार्स ही रहती है हमारी, सेम इनका इसका डायमीटर, क्योंकि इसी को मेन बार्स को ड्रॉ किया गया है। उसके बाद हमने ये टेन सेंटीमीटर फाइव का रेन वाटर पाइप शो किया है, और ये थर्टी सेंटीमीटर वॉल, फिफ्टीन सेंटीमीटर इसकी वियरिंग स्लैब की, और फिर इसके बाद ये ट्वेंटी सेंटीमीटर की ये पैरापेट यानी कि मुडेर जैसे बोलते हैं हम, और ये ऊपर इसके कोपिंग करी गई है बारिश वगैरह से इस दीवार की सेफ्टी के लिए। इसके बाद हम इसमें जो हमने शो करी है twelve centimetre thick RCC slab show करी है, और ये two coat of hot bitumen, ठीक स्लैब के ऊपर ही हमने two coat two coat of यानी कि टू लेयर हमने हॉट बिटुमन प्रोवाइड किया है, वन लेयर फिर सेकेंड लेयर में हॉट बिटुमन हमने प्रोवाइड किया है। बिटुमन ये हमारा एक तरह से कोलतार ही होता है, लेकिन कोलतार से थोड़ा अच्छी क्वालिटी का होता है ऐसे बिटुमन, बिटुमन ये, ठीक है। उसके बाद ये हमने five centimetre thick insulation layer provide करी है इसमें, है ना, हीट वगैरह ट्रांसफर ना हो उसके लिए, और ये भी हीट वगैरह के लिए ही। तो फाइव सेंटीमीटर थिकनेस की ये, यानी कि स्केल में हमारे पॉइंट फाइव सेंटीमीटर थी हमारी ये थिक इंसुलेशन लेयर। उसके बाद सेम ये, पहले की तरह ही seven point five centimetre thick lime concrete इसमें प्रोवाइड करी गई है। उसके बाद two point five centimetre thick CC यानी कि सीमेंट कंक्रीट, और उसके बाद हमने ये roof इन फिनिशिंग कर दी है, roof finishing with neat cement. और ये हमने यहाँ से प्रोजेक्शन ले जा करके ये हमने पाइप निकाल दिया था। तो हमारा rcc flat roof की ड्राइंग ये कंप्लीट होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.